देखो, देखो, है शाम बड़ी दिवानी धीरे, धीरे, बन जाए ना कोई कहानी देखो, देखो, है शाम बड़ी दिवानी धीरे, धीरे, बन जाए ना कोई कहानी दिल पर है, दिल कश है, दिल दार नजारे है आज जमी परोतरे कितने सितारे है अकलो भोश नमी तानम, हम है दिल है परजानम बस दिवान की दिवान की दिवान की है ना कोई रहतन ना रहबर, ये इलजाम लगे किस पर, वो बस दीवानगी, दीवानगी, दीवानगी है All the hot girls, put your hands up and say, Aum Shatiyo All the cool boys, come on, make some noise and say, Aum Shatiyo पर शुष आपयान वाले बहुत सारे लोग होता है So start first with the very very obvious choice, my mother मेरी जिन्दगी में एक इन्सान है, एक आदमी है, आदमी, एक लड़का, वो तुम हो Sajid Luckily we are parents who would always tell you that if you want to go anywhere, Farah has to be with you, not good for me दोस्तू, माता-पिता के नाम से हर वेक्ति को जाना चाता है पर जो वेक्ति अपने काम से अपने माता-पिता का नाम रोशन करके पूरी दुन्या में फैला दे ऐसे बहुत कम लोग होते हैं पर इसी कहावत को सत्साबित क्या है डांस कोरियोग्राफर फराख खान ने तो चलिए शुरू करते हैं इनके संगर्श के कहानी फराख खान का जनम 9 जनवरी 1965 को मुंबई शहर में हुआ इनके पिता का नाम कामरान खान और माता का नाम मेन का इरानी था फराख के पिता एक मशूर स्टन्ट मैन और फिल्मेकर थे और आपजान का रियाश्चर होगा कि फराख खान फराख खान अक्तर के कजन है और फराख खान के सगे भाई का नाम साजित खान वे भी बॉलिवुड में कॉमेडियन और डिरेक्टर है फराख खान ने बच्पन से ही मुसीबतों का सामना किया इनके पिता जो कि एक फिल्म मेकर थे उन्होंने एक फिल्म का निर्मान किया ऐसा भी होता है जिसमें फराख खान के पिता के सारी कमाई लग गई और फिल्म भी बुरी तरह फ्लॉप हो गई थी आर्टिक नुटसान होने के साथ साथ फराख के माता पिता के रिष्टे भी ठीक नहीं थे इसलिए फरा खान जब काफी छोटी थी तो फरा के मता-पिता अलग हो गए और फरा बताती है कि उन्होंने अपना बच्पन बहुत गरीबी में बिताया और बात करें तो उन्होंने अपनी पड़ाई सेंट जेविर्स कॉलेज मुंबई से पूरी की और वह अपना करियर डांस में ही मनाना चाती थी और इसी के साथ जब फरा कान अपना कॉलेज पूरा कर गये काम के तलाश में थी तो उन्हें ड़ांसर की जिए असिस्टन डायरेक्टर का काम मिला आमिर खान की फिल्म जो जीता वही सिकंदर में जिसे मंसूर खान डाइरेक्ट कर रहे थे और इसी दोरान ऐसा हुआ फिल्म के सेट पर पहले नशा गाने की शूटिंग चल रही थी और इस गाने को कोरियोग्राफ कर रही थी सरोच खान पर सरोच खान ने इस गाने को छोड़ दिया था और जैसा सब जानते थे कि फरा खान भी डांसर है तो इस गाने की कोरियोग्राफिय करने के जिम्मेदारी फरा खान पर आ गई और फरा खान ने बॉली वुड में अपना पहला गाना कोरियोग्राफिया इस गाने को बहुत प्यार मिला और फरा खान की कोरियोग्राफिय को भी उस साल बेस्ट कोरियोग्राफर का फिल्म फेर अवर्ड मिला और यहीं सही फरा खान के बॉलिवर्ड में एंट्री हो गई थी और इसके साथ फराखान ने काफी फिल्मों की कॉरियोग्राफी करी जैसे मांसून वैडिंग, गॉंबे ड्रीम्स और वैनेडी फैर और उनको वैनेडी फैर के लिए 2004 में इंटरनेशनल टॉनिय आवर्ड के लिए नोमिनेट किया गया और आगे चलके फराखान ने फिल्में भी डाइरेक्ट करी जैसे मेहूना और ओम शांतियों जिसमें फराखान ने बादुपन को काम करने का मौका दिया और Om Chantium एक बहुत बड़ी सूपरीट मुवी सावित हुई और आगे फराखान ने दुनिया की मशूर पॉप स्टार शकीरा के लिए भी डांस कोरियोग्राफ किया जो था और फराखान ने 2009 में आई ब्लू फिल्म के गाने चिकी वीकी को भी कोरियोग्राफ किया कोरियोग्राफ किया और बात करें उनके टीवी शो की तो फराखान को इंडियन आइडिल वन और टू सीजन का जज़ बनाया गया और आगे सौनी टीवी पर आने वाले एंट्रेंटेंट के लिए कुछ भी करेगा मैं भी जज़ बनाया गया और इसी के आगे डांस इंडिया डांस लिटल मास्टर में भी जज रही और आगे 2011 में स्टार प्लस के शो ज़स डांस की भी जज इनहीं बनाया गया था और अभी तक सबसे लेटेस्ट फरा खानने 2013 में आई स्टोडेंट आफ दा इयर के गाने राधा और आई पेल के थीम सौंग जंपिंग जबाब को कोरियोग्राफ किया है चौका लगे तो दिगा और इसी मेहनत के कारण फरा खान को उनके पूरे करियर में तिन फिल्म फेर आवर्ड, चार आईफ आवर्ड, तीन जीसेन आवर्ड और एक नेशनल आवर्ड से नवाजा गया है और वीडियो के अनते में बस इतना ही कहूंगा कि कैसे एक अकेली लड़की ने पूरे बॉलिवोड में अपना और अपने माता-पिता का नाम डांस के दम पर रोशन किया मेहनत और लगने के साथ इतना बड़ा मुकाम हासिल किया है आप और हम भी इस मुकाम को हासिल कर सकते हैं डांस और मेहनत के दम पर और आपको हमारी मेहनत पसंद आई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और अगर आपको हमारी वीडियो में किसी भी प्रकारिय कोई भी कमी दिखती है तो प्लीज गाइस कमेंट बॉक्स में जरूर लखें ताकि हम हमारी कमी को सुधार सकें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए कीप डांसिंग